हे हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput में और Prime Time 2.0 में। आज हम लोग एवरेज की चौथी क्लास करने वाले हैं। मेनली आज का जो क्लास है ये फुल्ली बेस्ड है एजेस पे, यानी एवरेज पे ना कई सारे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जो एज पे मैटर करता है। जैसे आपने रेशियो में पढ़ा होगा ना, तो आज भी हम वैसे ही क्वेश्चंस करने वाले हैं, basically questions based on ages. Classes की पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel maths by Abhinav Rajput पर मिलेगा, और अगर आपको पर्सनली कोई क्वेश्चंस होता है SSC से रिलेटेड तो आप मुझसे यहाँ पे पूछ सकते हो। ओके, बट ध्यान रखना क्वेश्चन SSC से रिलेटेड होना चाहिए, फालतू क्वेश्चन नहीं होना चाहिए। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, आपको आइडिया हो जाएगा दो तीन क्वेश्चंस करते ही कि कैसे करना है। उसके बाद तो आप वीडियो रोक के चाहो तो खुद से भी कर सकते हो, और एंड तक देखना, अच्छे से देखना, बहुत कुछ सीख के जाओगे और ऐसे क्वेश्चंस आज के बाद आप गलत नहीं करोगे। देखो क्या है, the average age of a husband and wife who were married four year ago was 25 year at the time of their marriage. देखो एक हस्बैंड और वाइफ जब उनकी शादी हुई थी ना चार साल पहले, तो उनका एवरेज था 25 साल। ओके, 25 साल। देखो हस्बैंड हस्बैंड और वाइफ का एवरेज कितना था आज से चार साल पहले? 25 साल। ओके, आप इसको ऐसे देखो, मान के चलो मेरी उम्र आज से 10 साल पहले 20 थी, तो बताओ आज मेरी उम्र कितनी होगी? 30। मान लो मेरी और मेरी वाइफ की उम्र का एवरेज पांच साल दस साल पहले 11 था। 10 साल पहले कितना था? 11 था, यानी 20 साल का मैं, 22 साल की मेरी बीवी, एवरेज कितना? 11। अब 10 साल बाद क्या होगा? ये 20 30 हो जाएगा, 22 32 हो जाएगा, और एवरेज भी देखोगे तो एवरेज भी 10 इंक्रीज कर जाएगा, यानी नया एवरेज क्या हो जाएगा? 21। तो हमेशा ध्यान रखना जितना नंबर आप एज आगे जाओगे एवरेज उतना ही बढ़ेगा। और ये वाला टाइप का क्वेश्चन हमने एवरेज में किया भी था। ओके, जब दो नंबर ऐड कर रहे थे सब में तो एवरेज भी दो बढ़ जा रहा था। तो देखो क्या है, the average age of husband and wife who were married four year ago was 25 year. तो आज कितना होगा इनका एवरेज? 29। अगर चार साल पहले 25 था, 29 एवरेज है, तो सम कितना होगा? आप बोलोगे सर 58। क्लियर है कैसे आया है ये? एवरेज है 29, तो सम कितना होगा? 58, क्योंकि दो नंबर है। अब आगे देखो, the average age of the family consisting of husband wife and child born during the interval is 20 years today. यानी इन्हीं बीच में, इन चार साल के बीच में एक बच्चा पैदा हुआ है। आपसे पूछा गया उस चाइल्ड की एज क्या है। अगर अभी के लिए देखूं तो मैं हस्बैंड, वाइफ और चिल्ड्रन, इन तीनों का एवरेज है 20, तो सम कितना हो जाएगा? 60। 20 इंटू थ्री, ट्वेंटी इंटू थ्री sixteen हो जाएगा। 20 इंटू थ्री क्या हो जाएगा? 60 हो जाएगा। एक बात बताओ, हस्बैंड और वाइफ का कितना है? 58, तो चाइल्ड का कितना हो जाएगा? 60 माइनस 58, तो चिल्ड्रन की उम्र जो है वो दो साल हो जाएगी। कितनी? दो साल। I hope clear होगा।
क्वेश्चन नंबर सेकंड देखो क्या है। When the average age of a husband and wife and their son was 42 year, okay, when the average age of a husband and wife and their son was 42 year, the son got married and a child was born just 1 year after the marriage. समझो, हस्बैंड, वाइफ और उनका एक बच्चा, ओके, उनका एक बच्चा, जब इसकी शादी हुई ना तब इनका एवरेज था 42। ध्यान रखना ये एवरेज था, ये जब उनकी शादी हुई थी। Okay, the son got married and a child was born just after 1 year after the marriage. शादी के एक साल बाद एक बच्चा पैदा हुआ। When child turn to be 5 year, then the average age of the family becomes 36 year. समझो ये 42 साल है, यानी कि 126 कह सकते हो। हस्बैंड, वाइफ और चिल्ड्रन का सम कितना है? 126। ये बहुत पहले की बात है। अब देखो, after 1 year, 1 year after child was born, एक साल बाद एक बच्चा पैदा हो गया। आगे देखो, when the child turn 5 year then the average। अब देखो चाइल्ड पैदा हुआ और उसके 5 साल बाद, उसके 5 साल बाद, देखो ये बच्चे पैदा होने के 5 साल बाद बात कर रहा है, और बच्चा कब पैदा हुआ था? इस इंसिडेंस के एक साल बाद, इस इन, इस इंसिडेंस के एक साल बाद। अब देखो यानी टोटल अगर आप देखोगे इसमें और इसमें, यानी जो मैं अभी लिखने वाला हूं, हस्बैंड, वाइफ, चिल्ड्रन, चिल्ड्रन की वाइफ और चिल्ड्रन का सन, ओके, मैं इसको सीएस लिख रहा हूं। इन पांचों का एवरेज देखो, यहां पे कहीं पे भी वाइफ का जिक्र नहीं है, बट वाइफ भी तो होगी, ठीक है, ये बहुत सिंपल सी बात है। तो 30 है इनका एवरेज, तो सम कितना हो जाएगा? 150, 150, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है ना। अब देखो 126 था हस्बैंड, वाइफ और चिल्ड्रन का एज, बट ये कितने साल पहले की बात हो रही है? 6 साल पहले की बात हो रही है। देखो कैसे, चिल्ड्रन की उम्र है 5 साल, इस बच्चे की उम्र है 5 साल, और बच्चा पैदा हुआ है सा, शादी के एक साल बाद, और शादी के एज के वक्त इनका सम था 126। 6 साल गुजर गया, 6 6 6, यानी तीनों का एक तरह से आप कह सकते हो कि 6 6 साल बढ़ गया है। ओके, सॉरी ये 30 नहीं है, 36 है, तो 180 हो जाएगा। ओके, तो क्या होगा देखो 6 6 6 18 बढ़ जाएगा, तीनों का 6 6 साल बढ़ गया, तो 144। नाउ 144 प्लस और चिल्ड्रन का वाइफ, तो यहां से CW आ जाएगा आपका कितना, एक सौ उनचास घटा दोगे 31 आ जाएगा। ओके 31, कोई दिक्कत? When child turn to be 5 year, the average age of a family become 36 year. Okay, and the child was just one after the marriage. 6 साल आ, आ, अड़तालीस, चालीस या बीस, एक सौ चौवालीस, ठीक तो है, एक सौ उनचास, छत्तीस इंटू पांच एक सौ अस्सी, थर्टी वन आएगा इसका आंसर। ओके, थर्टी वन आएगा। I don't find any error in this question. एक बार फिर से देख लो, जब एक पति पत्नी और उनके बेटे की औसत आयु बयालीस वर्ष थी तो बेटे की शादी हो गई और शादी के ठीक एक साल बाद एक बच्चे का जन्म हुआ। जब बच्चा पांच वर्ष का हो गया, तो बच्चा पांच वर्ष का हो गया मतलब छह साल गुजर गई। आ आ क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, What was the age of daughter in law at the time of marriage? शादी के वक्त। तो आज उसकी उम्र इकतीस साल है और छह साल हो गए शादी को, तो छह साल पहले इसकी उम्र कितनी होगी? पच्चीस। Okay, A is correct answer. Question number third देखो, the average age of eleven player is thirty twenty year. देखो ग्यारह प्लेयर है और इसका एवरेज कितना है? बीस। If the age of the coach also included, यानी एक कोच के और अगर मैं इंक्लूड कर दूं, यानी अब बारह बंदे हो गए ना, तो एवरेज जो है ना दस परसेंट बढ़ गया, यानी एवरेज कितना हो गया? बाईस हो गया। क्लियर है? तो डेविएशन मेथड लगाओ, ये हो जाएगा एवरेज, कंबाइंड एवरेज ग्यारह और एक का कंबाइंड एवरेज, ये कितना दूर है? Minus two, minus two on an average, इसका जो एवरेज है इससे माइनस दो है, यानी अगर टोटल देखा जाए तो माइनस ट्वेंटी टू, क्योंकि ग्यारह बंदे हैं और सबका एवरेज दो दो कम है, तो टोटल एज कितना हो जाएगा? माइनस ट्वेंटी टू। और आपको पता है ये हमेशा जीरो बनाना होता है हमेशा, तो प्लस ट्वेंटी टू, that means कि जो कोच है ना ये एवरेज से बाईस साल ज्यादा है, तो बाईस एवरेज है और बाईस साल ये ऐड कर दो, यानी कोच की उम्र कितनी हो जाएगी? फोर्टी फोर ईयर। इसको हम डेविएशन मेथड कहते हैं, जो हम बार बार अप्लाई करते हुए आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखो क्या है, two year ago the average age of a family of eight member was eighteen year. देखो आठ मेंबर की फैमिली है, दो साल पहले, ध्यान रखना दो साल पहले इनका एवरेज कितना था? अठारह। अभी कितना होगा? अठारह प्लस दो बीस हो जाएगा। After the addition of a baby the average age of the family is same today. आज भी देखोगे, देखो एक बच्चा पैदा हो गया तो एवरेज नौ हो गया, और आज भी इनका जो अगर आप सम देखते हो ना, सम आई मीन एवरेज, वो आज भी वही है, अठारह ही है। ओके, पहले देखो, पहले आठ लोग थे और इनका एवरेज अठारह था। आज के दिन में अगर आप देखोगे ना, इन आठ का एवरेज बीस है, यानी अगर मैं इस आठ आदमी का टोटल एज देखूं ना तो वन सिक्सटी है। ओके, वन सिक्सटी है, बट अब नौ मेंबर हो गए और इनका एवरेज भी अठारह है, तो कितना आ जाएगा? वन सिक्सटी टू। तो ये जो प्लस टू हुआ है, ये क्यों हुआ है? क्योंकि एक मेंबर ऐड हुआ है और वो मेंबर है बच्चा, और उस बच्चे की उम्र कितनी है? दो साल। क्वेश्चन नंबर पांचवा देखो, There were twenty-four students in a class. One of them, who was eighteen years old, left the class and his place was filled up by a newcomer. If the average of the class thereby was lowered by one month, the age of the newcomer is. देखो एक लड़का है अठारह साल का, वो गया, वो गया और बदले में एक नया बंदा आया है, और उस बंदे के आने से एवरेज एक महीना कम हो गया, एक महीना कम हो गया। दैट मींस कि जो नया बंदा है वो जो बंदा छोड़कर गया है उससे कम है। कितना कम है? तो ये देखो 18 माइनस 24 बंदे का एक एक एवरेज कम कर दिया एक महीना, यानी 24 महीना, 24 महीना मतलब दो साल, तो 18 में से दो गए 16। ओके, देख रहे हो, इसको शॉर्टकट नहीं कहते, इसको डेविएशन कहते हैं, ठीक है। Average age of eight men is increased by three year when one of them whose age were thirty and thirty-four are replaced by two person. देखो दो बंदे जिनकी उम्र 30 और 34 थी, यानी टोटल अगर देखा जाए तो 64 था। ओके, तो average age of eight men is increased by three year when two of them thirty thirty four are replaced by two person, यानी दो पर्सन से अगर रिप्लेस हो रहा है, यानी दो नए बंदे आ रहे हैं, तो आठों बंदे का एवरेज प्लस थ्री हो जाता है। तो ये तो ऑब्वियस सी बात है कि जो दो नए बंदे आए हैं, जो दो नए बंदे आए हैं उनका उम्र, जो उनका जो एज है वो एटलीस्ट इन दो बंदे से ज्यादा है, तभी तो एवरेज बढ़ा है ना। तो कितना ज्यादा है देखो चौसठ और आठों बंदों का तीन तीन बढ़ गया, यानी चौबीस ऐड कर दो, यानी दोनों बंदा जो दो नए बंदे आए हैं उनका एवरेज I mean सम कितना हो जाएगा 88, तो एवरेज दो से डिवाइड कर दो 44। Option number D is correct answer. Question number seven देखो, the average age of a group of 20 girls is 15 year. 20 लड़कियों का एवरेज है 15 साल और एक और ग्रुप है 25 बॉयज का, उसका एवरेज है 24 साल। तो बताओ कंबाइंड एवरेज कितना होगा? तो देखो 20 लड़कियां 15 साल, तो टोटल उम्र हो गया 300, 25 लड़के 24 साल, सम हो गया 600। अगर मैं टोटल देखूं तो टोटल एज हो जाएगा 900 और बंदे कितने हैं 25 और 20 45। 900 को 45 से डिवाइड करोगे 20 आ जाएगा। क्लियर है? बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर आठवां देखो, there are 30 students in a class, एक क्लास में 30 बच्चे हैं। जो एवरेज एज है पहले 10 स्टूडेंट का वो है 12.5। The average age of the remaining 20 student is 13.1। The average age of the student of whole class बताओ कितना होगा। देखो 30 बच्चे में से ना 10 बच्चे का एवरेज है 12.5, 20 का एवरेज है 13.1, ओके 13.1 कंबाइंड निकालना है तो 10 इंटू बारह कितना होगा 12.5, 125, और ये हो जाएगा 262। अगर ऐड कर दूं तो 387, और स्टूडेंट कितने हैं टोटल 30 है, कर दो 12.9, ठीक है। 30 से कटोगे 360, फिर बचेगा 27, 27 यानी 13 into point nine, 12.9 is your answer. Question number ninth, the average age of 30 boys in a class is 15 year. One boy aged 20 year left the class, but two new boys came in his place whose age differ by 5 year. If the average age of all the boys now in the classroom becomes 15 year, the age of the younger comer is, ये सेम क्वेश्चन हमने भी कल मतलब क्लास वर्क में भी था एक। क्या कह रहा है देखो, 30 बच्चे का एवरेज है, 30 बच्चे का एवरेज है 15 साल। एक लड़का जिसकी उम्र थी 20 साल वो छोड़कर चले गया, क्लियर। दो नए बंदे आए हैं, मान के चलो ए और बी, जिनके एज डिफरेंस है 5 साल, ओके। और इन दो के आने के बाद भी देखोगे एवरेज में कोई चेंज नहीं हुआ है, 15-15 ही है, ओके। यानी कुल मिला के आप देखोगे ये जो बंदा है, जो बंदा गया है वो एवरेज से कितना साल दूर है, 5 साल। एवरेज से 5 साल दूर है, यानी एवरेज से 5 ज्यादा है जो ये लेकर जा रहा है। अब एक बात बताओ, ए और बी जब आएंगे तो इनका काम क्या है? अगर एवरेज चेंज नहीं होना चाहे तो एटलीस्ट 15-15, यानी दोनों का उम्र तो 30 हो ही हो, दोनों का उम्र 30 तो होना ही चाहिए, 15 प्लस 15। और एटलीस्ट जो लेके जा रहा है ये 5 साल ज्यादा है ना जो लेके जा रहा है, वो भी ये लेकर आए, यानी दोनों को मिला करके सम कितना होगा, 35 साल। यानी ए प्लस बी कितना हो जाएगा, 35। यहां से सॉल्व करोगे तो ए की वैल्यू आ जाएगी 20 और बी की आ जाएगी 15। ए की वैल्यू 20 और बी की 15। क्या पूछा आपसे? आपसे पूछा यंगर वाले की उम्र बताओ, 15 साल। देख रहे हो कोई कैलकुलेशन नहीं है। दसवां, average age of a family of 10 member is 20 year. The age of the younger member of the family is 10 year. The average age of the member of the family just before the birth of the youngest member was approximately how much? देखो 10 मेंबर है, एवरेज है 20 साल, क्लियर है। जो यंगेस्ट मेंबर है ना उसका उम्र है 10 साल। जो यंगेस्ट मेंबर है उसका ईयर कितना है, आई I mean mean, उसका उम्र कितना है, एज कितना है, 10 साल, क्लियर है। आपसे पूछा गया है कि इसके पैदा होने से ठीक पहले, अब देखो कुल मिला के 10 मेंबर और सबकी उम्र 20, तो सम कितना हो गया 200। 10 साल पहले, 10 साल पहले चले जाऊं तो इनका एवरेज कितना हो जाएगा अगर आप देखोगे तो 10 साल यानी 10 10 सबकी उम्र कम कर दूं 100, यानी इनकी एज का सम कितना होगा 100। लेकिन अगर आप गौर से देखोगे तो 10 साल पहले जैसे ही गया ना, तो ये जो छोटा बच्चा था ना वो गायब हो गया, अब है ही नहीं वो, वो पैदा ही नहीं हुआ। तो बच्चे लोग कितने बचे, 9। तो अब जो कंबाइंड एवरेज है ना वो ये है 100 बाय 9 यानी 11 1 बाय 9। ओके, क्वेश्चन नंबर 11 देखो, from a class of 42 boys, 42 बच्चे की एक क्लास में एक बच्चा 10 साल का goes away and his place a new boy is admitted. If on account of his, this change the average of the boys of the class increases by 2 months. देखो एक लड़का भाग गया जिसकी उम्र कितनी थी, 10 साल, और उसके जाते ही एक नया लड़का आया और उस लड़के के आने से ना हर बच्चे का एवरेज 2 मंथ बढ़ गया। तो बताओ उस बच्चे की उम्र कितनी है। तो सिंपल देखो, 10 प्लस कितने बच्चे थे 42, और सबकी उम्र 2-2 महीने बढ़ गई है, यानी 84 मंथ्स, यानी ये एक्स्ट्रा लेकर आया होगा तो 84 मंथ्स यानी कि 7 साल। तो जो नया लड़का आया है उसकी उम्र है 17 साल। बारहवां देखो, the present average age of a family of 4 member is 36 year. 4 member है, एवरेज है 36 साल। If the present age of the youngest member of the family be 12 year, जो प्रेजेंट एज है यंगेस्ट मेंबर जो सबसे छोटा है 12 साल है, आपसे पूछा है average age of the family at the birth of the youngest member. जब नया बच्चा पैदा हुआ था छोटा वाला, तब या उस समय उस फैमिली की क्या एवरेज थी, आपसे ये पूछा है। देखो 4 मेंबर है और 36 साल अभी एवरेज है, यानी अगर मैं ऐड कर दूं तो 144। 12 साल पहले अगर मैं ऐड करूं, मतलब 12 साल पहले चले जाऊं तो इसमें से मुझे 48 घटाना पड़ेगा, क्योंकि 12 12 सबका मैंने घटा दिया। अब देखो, अब हमारे पास मेंबर है सिर्फ 3, क्योंकि छोटा वाला गायब हो चुका है, और एज का सम कितना है 96, तो बताओ एवरेज कितना हो जाएगा, 32। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर 13 देखो, if out of 10 selected students of an examination 3 were 20 year age, 4 of 21 and 3 of 22, तो बताओ एवरेज एज ग्रुप का कितना होगा। 10 स्टूडेंट थे, 3 का उम्र है 20 साल, 4 का उम्र है 21 साल और बचे हुए 3 का उम्र है 22। यानी कुल मिला के अगर मैं दसों मेंबर का देखूं तो एज का सम कितना है, इसको ऐड करो, चौरासी छह नब्बे, नब्बे सात डेढ़ सौ, दो सौ दस। दसों मेंबर को अगर मैं एज का सम देखूं तो 210 है, तो एवरेज कितना हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 देखो, average age of 6 sons of a family is 8 year. 6 बच्चे हैं, उसका एवरेज एज कितना है, 8 साल। क्लियर है? Average age of the son together with their parents is 22 year. देखो 6 सन का है 8 साल, और अगर मैं आठों का जोड़ दूं, यानी 2 पेरेंट्स भी ऐड कर दूं, 2 पेरेंट्स को भी ऐड कर दूं, ठीक है, तो एवरेज एज हो जाता है 22 साल।
If the father is older than mother by eight year, अगर फादर मदर से दो साल ज्यादा है तो मदर की उम्र बताओ कितनी है। तो सबसे पहले तो ये देखो कंबाइंड एवरेज दे रखा है 22, छह मेंबर का इतना है, आपको बचे हुए दो का निकालना है। देखो कितना आसान है, इसको कंबाइंड ले लिया, आप करने को वैसे भी कर सकते हो कि छह इंटू में आठ अड़तालीस, बाईस इंटू में आठ वन सेवेंटी सिक्स, तो वन सेवेंटी सिक्स में से घटाओगे तो कितना आ जाएगा छब्बीस बाईस वन ट्वेंटी एट। यानी कि जो फादर और मदर है, ठीक है, फादर और मदर जो है, मैंने कुछ गलती तो नहीं कर दी, आठ छह अड़तालीस और बाईस इंटू में आठ, ठीक तो है, एक सौ छिहत्तर छब्बीस बाईस वन ट्वेंटी एट। अब देखो मदर और फादर का जो एज का सम है वो 128 है और फादर और मदर का जो एज का डिफरेंस है वो है आठ साल, ठीक है। वैसे आ तो गया 68 एंड 60, यानी ये फादर की एज है, ये मदर की एज है। इसको भी सॉल्व करोगे तो भी यही आएगा। क्वेश्चन नंबर 15 देखो क्या है। The average age of eight person is increased by two year when one of them whose age is 24 year is replaced by a new person. देखो 24 साल का एक बच्चा गया और एक नया बच्चा आया, 24 साल का एक बच्चा गया और बदले में एक नया बच्चा आया, जिसके आने से आठों बच्चों का जो एवरेज है ना वो डाउन हो गया, सॉरी अप हो गया, कितना, दो दो साल। यानी कह सकते हो कि इस आठों बच्चों को इसने आके अपना अपना दो दो साल दिया, तो आठ दूनी सोलह, सोलह प्लस चौबीस चालीस, यानी जो भी नया मेंबर आया था उसका एज कितना रहा होगा, चालीस। सिक्सटीन देखो, तीन साल पहले जो एवरेज एज है फैमिली का फाइव मेंबर वो है सत्रह साल, तीन साल पहले सेवनटीन ईयर है, तो आज कितना होगा, twenty year. So three present age में अगर आप देखोगे तो फाइव मेंबर का एज एवरेज कितना है, बीस। अब baby having been born the average age of family is same today. एक बच्चा पैदा हुआ लेकिन आज भी, अब देखो एक बच्चा पैदा हुआ लेकिन उस बच्चे के पैदा होने के बाद भी आज भी उनका एवरेज सत्रह ही है, तो सत्रह इंटू में छह एक सौ दो। अब बताओ ये जो डिफरेंस आ रहा है, यहां पांच मेंबर का एज का सम सौ, छह मेंबर का एक सौ दो, ये दो साल क्या है, ये दो साल का वो बच्चा है जो कह रहा है मुझे भी काउंट करो। सत्रहवां क्वेश्चन, पांच साल पहले जो एवरेज एज है पी और क्यू का वो है पच्चीस साल, पी क्यू आर का एवरेज है पच्चीस। आपसे पूछा है बताओ आर की उम्र पांच साल बाद कितनी होगी। Five years ago average age of P and Q twenty five, आज कितना होगा?
सो देखो क्या कह रहा है, पांच साल पहले जो एवरेज एज है पी और क्यू का वो <clears throat> 25 साल था, तो आज कितना हो जाएगा 30, तो थर्टी इंटू टू सिक्सटी हो जाएगा। Average age of P Q and R today, देखो पी क्यू और आर का एवरेज आज जो है ना वो 25 साल है, आज कितना है 25 साल है, तो सम कितना होगा 75। अब यहां से क्या आर की उम्र आ सकती है, कितनी आ गई 15, क्योंकि पी और क्यू तो 60 दे रखा है, आर 15 है। आपसे पूछा गया है कि पांच साल बाद आर की उम्र कितनी होगी, तो 15 प्लस 5 20। अच्छे से बंद कर दियो भाई इसे। क्वेश्चन नंबर 18 देखो क्या है, in a class there are 40 boys and their average age is 16 year. एक क्लास है, 40 बच्चे हैं और एवरेज कितना है 16 साल। वैसे ये एवरेज को डिनोट करते हैं, मीन, मीन ही एवरेज है। One boy age 17 year leaving the class, another joining, the average become 15.875। देख रहे हो कितना प्यारा क्वेश्चन है, अब मल्टीप्लाई करते रहो। इसीलिए मैं कहता हूं डेविएशन, डेविएशन हालांकि कैलकुलेशन उसमें भी होगा। देखो क्या कह रहा है, 40 बच्चे थे, एवरेज था 16 साल, एक बच्चा 17 साल का वो गया और उसके कारण एवरेज जो है ना, नया एवरेज वो 15.875 हो गया। यानी कुल मिला के इसके जाने से हुआ क्या, एवरेज डिप किया है। कितना डिप किया है देखो, चालीसों बच्चों का कितना डिप किया है, आप बोलोगे 0.125, यानी जाते जाते इसने क्या किया, जाते जाते हर बच्चे से 0.125 ले गया और 40 बच्चे थे, 40 को 0.125 से करो, 8 से करोगे तो एक आएगा, 5 से करो, 40 से करोगे तो 5 आएगा, यानी 17 माइनस 5। तो वो जो बच्चा है जो आया है ना नया, उसकी उम्र है 12 साल। देख रहे हो कितना आसान है, इसीलिए मैं कहता हूं डेविएशन बेस्ट है। देखा करो कि कितना घट रहा है कितना बढ़ रहा है, that's it. Question number 19 देखो क्या है, the average age of 30 student is 9 year. 30 student का एवरेज है 9 साल। If the age of their teacher is included the average age becomes 10 year. देखो 30 स्टूडेंट है, एवरेज है 9 साल, अगर एक टीचर आ जाए ना, अगर एक टीचर भी आ जाए, यानी 31 बंदे का एवरेज कितना हो जाएगा 10 साल। कंबाइंड एवरेज बताओ इनमें से कौन सा है, 31 है, तो उसको वो करो राउंड, कितना कम है माइनस वन, माइनस नाइन प्लस नाइन, यानी सॉरी सॉरी थर्टी स्टूडेंट था ना, एवरेज से minus one, minus one into thirty करोगे तो minus thirty plus thirty 40। आया समझ में क्या किया मैंने? देखो 30 बंदे का एवरेज 9, एक का हमें निकालना है और कंबाइंड देखूंगा अगर मैं 31 बंदे का एवरेज तो 10 आ रहा है। तो ये जो एवरेज है ये इससे कितना कम है, माइनस वन, यानी ऑन एन एवरेज हर बंदा एक साल कम है कंबाइंड एवरेज से। तो तीसों बच्चे मिलाकर 30 साल कम होंगे, यानी दैट मीन्स कि ये जो माइनस थर्टी है ये टीचर करेगा पूरा, टीचर जो है प्लस थर्टी है और टीचर एक ही है तो thirty plus thirty divided by one thirty होता है, यानी कि वो एवरेज से 30 ज्यादा है 40। इसको आप ऐसे भी कर सकते हो या फिर ऐसे भी कर सकते हो। देखो टीचर ने क्या किया, टीचर की उम्र 10 साल तो है ही है, टीचर की उम्र 10 साल तो है ही जो एवरेज है, प्लस उसने क्या किया तीसों बच्चों को एक एक साल बढ़ा दिया, यानी कि तीसों को एक एक रुपए दे दिया, तो 30 प्लस 10 40। ये वाला मेथड ज्यादा आसान है। 20 क्वेश्चन देखो, the average age of 12 player of a team is 25 year. अगर कैप्टन को भी इंक्लूड कर दे तो average age increases by 1 year. तो देखो इसने क्या किया, एवरेज 25 साल था, एक साल एक बढ़ गया, यानी नया एवरेज कितना है 26। ध्यान रखना जब रिप्लेस करते हैं ना तो हम यहां 25 या 24 ही लिखते हैं जो जा रहा है, लेकिन अगर कभी भी एक नया बंदा इंक्लूड करोगे ना तो पहले जितना एवरेज था उसमें या तो बढ़ा के या घटा के, बढ़ रहा है तो बढ़ाओ, घट रहा है तो घटा के। तो नया एवरेज कितना है 26 साल, प्लस इसने क्या किया 12 के 12 बंदों को एक एक साल दे दिया, 12 प्लेयर थे ना सबको एक एक दे दिया, तो इसकी उम्र कितनी हो जाएगी 38 ईयर। क्वेश्चन नंबर 21 देखो, the average age of 4 boys A B C D is 5 year. A B C D 20 हो जाएगा, 5 साल एवरेज है तो। Average age of A B D E is 6 year, 24, 6 है तो क्लियर है। आगे देखो, C is 8 year old, C 8 साल का है। देखो अगर C 8 है और मैं यहां C की वैल्यू 8 पुट कर दूं तो क्या मैं कह सकता हूं कि A plus B plus D जो है वो 12 साल का है, सबका सम 12 है, C अगर 8 है तो। अब अगर मैं A plus B plus D, A plus B plus D 12 put कर दूं तो 12 plus E is equal to 24 आ जाएगा। यहां से E की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 24 उधर गया 12। आई होप क्लियर होगा। क्वेश्चन नंबर 22 देखो, the average age of 11 player of a cricket team decreases by 2 month. The average age of 11 player of a cricket team decreases by 2 month when two new players are included in the team, replacing two player, two player of age 17 and 20. इसको रिप्लेस किया गया है और इसको रिप्लेस करने से क्या हुआ, सबकी उम्र दो दो साल घट गई, सबकी उम्र दो दो साल दो दो महीने घट गई। तो आप कह सकते हो कि कुल मिला के जो भी दो बंदे आ रहे हैं उनकी एवरेज इनसे तो कम ही है। कितना कम है कि इतना कम है कि 11 के 11 बंदे का दो दो महीने कम कर गया वो, यानी कि 22 मंथ्स। कितने से, 37 से 22 महीने कम। तो 37 से 22 महीने कम करोगे तो आ जाएगा 35 ईयर 2 मंथ्स। क्लियर है? नाउ इसका एवरेज निकालना है, दो से डिवाइड करो तो क्या आ जाएगा, सत्रह साल, देखो साढ़े सत्रह आएगा, साढ़े सत्रह मतलब सत्रह साल छह महीने, और दो महीने को डिवाइड करोगे दो सौ तो एक महीने, तो सत्रह साल सात महीने, ये इसका एवरेज आ जाएगा। आई होप क्लियर होगा। क्वेश्चन नंबर 23 देखो, the average age of four brother is 12 year. चार भाइयों का एवरेज है बारह साल। अगर मैं मदर का भी इंक्लूड कर दूं तो एवरेज इंक्रीज हो जाएगा पांच साल, यानी कि बारह साल जो एवरेज था वो नया एवरेज सत्रह हो जाएगा। और इसने क्या किया, इसकी मम्मी ने, इसकी मम्मी की उम्र सत्रह साल तो है ही है, और कितना ज्यादा है, इतना ज्यादा है कि चारों का पांच पांच साल बढ़ा दिया, यानी चारों को पांच पांच साल बढ़ाया, यानी बीस साल बढ़ा दिया, तो उसकी मम्मी की उम्र हो जाएगी thirty seven year. Twenty fourth I don't know कहां गया या है ही नहीं, शायद गायब हो गया हो। आपने अगर होमवर्क में किया है और आपसे नहीं हुआ है तो ग्रुप में मुझसे पूछ लेना, ओके, ग्रुप में मैं भेज दूंगा, और या हो सकता है किसी दिन मैं उसको अलग से करवा दूंगा, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देखो, तीन साल पहले average age of a family of five member was seventeen year, तो आज कितनी होगी, बीस कह सकते हो। अगर तीन साल पहले सत्रह था एवरेज तो आज बीस होगा, ऑब्वियस है। अब बेबी अब baby having been born the average age of the family is same today. अब देखो एक बच्चा आया, बच्चा आने से क्या हुआ, टोटल मेंबर छह हो गए, और एवरेज आज भी उनका वही है जो तीन साल पहले था सत्रह, यानी आज उनके एज का सम छह है, सॉरी एक सौ दो है, पहले सौ था, तो ये दो साल क्यों बढ़ा, क्योंकि एक बच्चा पैदा हुआ है, तो उस बच्चे की उम्र कितनी है, दो साल। आई होप क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। इसके बाद आपको एक क्लास और मिलेगी और फिर एक मेंस की क्लासेस, देन फिर हम लोग एडवांस में चलेंगे धीरे धीरे। आई होप क्लास पसंद आई है, पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना। मैं आपसे बहुत जल्द मिलूंगा नए टॉपिक के साथ, नए टॉपिक को नहीं अगली क्लास के साथ। चलो ठीक है, बाय, टेक केयर।